नमस्कार दोस्तों, Covaxin और Covishield ने कुछ गाइडलाइन जारी की है और इनमें ये डायरेक्शंस दिए गए हैं कि अगर उन लोगों में ये दिक्कतें हैं तो इनको ये वैक्सीन नहीं दी जाए। अभी तक वैक्सीनेशन का प्रोग्राम ठीक चल रहा है, जो साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिले हैं वो इतने मेजर नहीं हैं और माइनर साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिले हैं। एक या दो जो डेथ्स रिपोर्ट हुई है उनके बारे में कहा गया है कि ये वैक्सीन से रिलेटेड नहीं है। तो अभी जो गाइडलाइंस आई है Covaxin की, उसमें कहा गया है कि जिन लोगों में सीरियस प्रॉब्लम है और आईसीयू में है, हॉस्पिटल में एडमिट है या घर में भी अगर कोई सीरियस गंभीर पेशेंट है तो उन्हें वैक्सीन नहीं लगानी चाहिए। दूसरा, जिन लोगों की इम्यूनिटी कमज़ोर है, प्रतिरोधक क्षमता कमज़ोर है, तो इनमें वो लोग आते हैं जैसे जिनको कैंसर की प्रॉब्लम है और उनको केमोथेरेपी चल रही है, जिन लोगों को एचआईवी की दिक्कत है, एचआईवी पॉजिटिव पेशेंट्स। इसके अलावा कुछ कारणों की वजह से लोगों को स्टेरॉइड्स की दवाएँ चलती हैं, तो ये स्टेरॉइड्स की दवाएँ जिनको मिलती है उनकी इम्यूनिटी कमज़ोर रहती है, तो इन लोगों ने वैक्सीन नहीं लेनी चाहिए। इसके अलावा जिन लोगों को अभी बुखार चल रहा है, बुखार एक कोई कारण से हो, तो उन लोगों ने बुखार में वैक्सीन नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी उनकी बॉडी जो बुखार के खिलाफ लड़ रही है, तो ऐसे लोगों ने वैक्सीन को अवॉइड करना चाहिए। इसके अलावा जिन लोगों को एलर्जी की शिकायत है, अगर फूड एलर्जी है, कोई दवाइयों की एलर्जी है, ये आपको एलर्जी की वजह से आपके चेहरे पे सूजन आती है, खुजली होती है या बॉडी पे चकत्ते आते हैं, तो ऐसे लोगों ने वैक्सीन नहीं लगवानी चाहिए। इसके अलावा जो गर्भवती महिलाएं हैं और स्तनपान कराने वाली महिलाओं ने वैक्सीन नहीं लगवानी चाहिए। इसके अलावा जिन लोगों को ब्लड थिनर्स दवाइयाँ चल रही है, मतलब खून पतला करने की दवाइयाँ चल रही है, कोई मेडिकल कंडीशन की वजह से, जैसे कोई डीप वेनस थ्रोम्बोसिस है या पल्मोनरी एम्बोलिज्म है, इसकी वजह से खून पतले करने की दवाइयाँ इन लोगों को दी जाती है, तो इन लोगों ने वैक्सीन नहीं लगवानी चाहिए। इसके अलावा किसी को ब्लीडिंग डिसऑर्डर है, मतलब इनका खून बहुत पतला है, तो इन लोगों ने वैक्सीन नहीं लगवानी चाहिए। इसके अलावा अगर कोई दूसरी वैक्सीन ली है आपने, तो ऐसे लोगों ने ये वैक्सीन नहीं लगवानी चाहिए, एक ही कंपनी की वैक्सीन लगवानी चाहिए। Covishield की जो वैक्सीन है उन्होंने भी कहा है कि जिन लोगों को एलर्जी की शिकायत है उन लोगों ने वैक्सीन नहीं लगवानी चाहिए, और पहली डोज की वजह से जिन लोगों को दिक्कत हुई है, कोई समस्या आई है, एलर्जी की शिकायत हुई है, उन लोगों ने अपना दूसरा डोज नहीं लगवाना चाहिए। तो इन लोगों ने डोज अवॉइड किया तो अच्छा रहेगा, लेकिन इन लोगों के घर में और आजू बाजू में जो स्वस्थ लोग हैं उन लोगों को कोई दिक्कत नहीं है, उन लोगों ने वैक्सीन लगवानी चाहिए, क्योंकि वो लोग अगर वैक्सीन लगवाते हैं तो हर्ड इम्यूनिटी आ जाएगी और जिन कुछ लोगों ने वैक्सीन नहीं ली है तो उनको भी इसकी वजह से प्रोटेक्शन मिलेगा, क्योंकि जो वायरस का ट्रांसमिशन है ये कम हो जाएगा। इसकी वजह से अगर कोई कारणवश कोई मेडिकल कंडीशन की वजह से अगर आप वैक्सीन नहीं लगा पाते हैं तो भी आपको बाकी लोगों को प्रमोट करना है वैक्सीन लगवाने के लिए, क्योंकि वो लोग वैक्सीनेट करते हैं तो इसकी वजह से हर्ड इम्यूनिटी बनेगी और ये ट्रांसमिशन रुक जाएगा। और जो इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़ लोग रहते हैं, जो बड़ी गंभीर बीमारी से जो ग्रसित रहते हैं, उन लोगों को कोविड होने का खतरा भी कम हो जाएगा। दोस्तों, इसके अलावा आपके मन में कोई सवाल है या सुझाव है, इसको कमेंट बॉक्स पर लिखना ना भूलें। धन्यवाद।